हेलो नमस्कार दोस्तों, kaise hain aap sab log? दोस्तों जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं, मैं आपके लिए एक धमाकेदार चीज़ लेकर आया हूँ। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम इसकी unboxing करेंगे और देखेंगे कि इसकी स्पेसिफिकेशन क्या है। बहुत ही पावरफुल चीज़ है, तो बने रहिए मेरे साथ वीडियो में, वीडियो एंड तक देखिए तो इसके बारे में आपको अच्छे से पता चलेगा, इसके स्पेसिफिकेशन, इसके बारे में सब कुछ बताऊंगा। वीडियो एंड तक देखिए। और दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो आप लाइक ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। तो दोस्तों आइए शुरू करते हैं।
Your memory talking out loud, call the angels from the underground. Dreams during day, yeah, demons that we are. 'Cause I am your memory tracking you down.
तो दोस्तों जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं कि एक नॉर्मल सी पैकिंग में आया था, इसको उस डब्बे में से मैंने निकाल लिया है। इसको हम निकाल लेते हैं जल्दी से और उसके बाद देखते हैं। तो ठीक है दोस्तों, इसको कर देते हैं दूर। तो दोस्तों देखिए ये है। तो दोस्तों जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं, TPA3116 का एक amplifier board है जो कि बहुत ही छोटा है। आप ये समझ लीजिए कि मेरे अंगूठे से भी ये आधा, जस्ट हाफ है। बट दोस्तों ये काफ़ी Powerful amplifier है, बहुत ही पावरफुल। ये class D amplifier है। ठीक है दोस्तों, पहले क्या होता था, क्लास ए amplifier आते थे, फिर क्लास बी amplifier आए, फिर क्लास ए बी amplifier आने के बाद हमारे पास फाइनली ये class D amplifier है जो कि बहुत ही पावरफुल आईसी के साथ है। इस आईसी का जो आउटपुट होता है वो 50 + 50 watt होता है। दोस्तों स्टीरियो आउटपुट में ये आईसी होती है, बहुत ही पावरफुल, मतलब काफ़ी पावरफुल मानी जाती है और बहुत ही अच्छी साउंड क्वालिटी के साथ ये आईसी आती है। तो दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं बहुत ही छोटा सा board है और 50 + 50 watt मतलब इनफ है इस board के साइज़ को देखते हुए। तो जैसा कि आप देख रहे हैं, मेरे ख्याल से जो हम छोटी डिवाइस और काफ़ी पावरफुल हम बनाना चाहते हैं उसको, तो समझ लीजिए आप ये कि बहुत छोटी सी डिवाइस है, बहुत ही छोटा इंटीग्रेटेड सर्किट है ये।
बहुत ही ज़बरदस्त है। तो दोस्तों आने वाली वीडियो में हम इसका साउंड टेस्ट करेंगे, बताएंगे इसके बारे में सब। इसमें एक्चुअली एस एम डी कंपोनेंट्स लगे हुए, जो रजिस्टर और कैपेसिटर्स हैं सब एस एम डी हैं इसमें। और एक सिंगल आई सी के साथ है TPA3116, 50 + 50 watt R M S में। तो दोस्तों वीडियो के अंदर अगर आपको कुछ पूछना है तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, कुछ सजेशन देना है तो आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई करूंगा ज़रूर। और आप मुझे बताइए कि आपको ये board कैसा लगा। बहुत ही छोटा सा है, बहुत ही एकदम, आप जैसा कि देख रहे हैं वीडियो में, देखना बहुत ही छोटा board है। इसके कनेक्शन और इसका साउंड टेस्ट हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। अभी के लिए दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। इससे रिलेटेड अगर आपको कुछ पूछना है तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। ठीक है दोस्तों, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.